Find the LCM and HCF of the following pairs of integers and verify that LCM in 2 HCF is equal to product of the 2 numbers तो यह हमें 3 question दिये गए है, इनका हमें LCM और HCF निकालना है, ठीक है, simple सी चीज़ा निकालने के साथ में यह verify करना है कि इन दोनों का जो product है, इन दोनों numbers का जो product है वो इन दोनों numbers के LCM और HCF के product के बराबर होगा तो मैं इसमें से सरफ second question solve करता हूँ, बाकी बिल्कुल सेम है, आप खुद करके देखना उसको, ठीक है अब सबसे पहले मुझे करना है कि इनकी prime factorization करनी है, prime factorization का मतलब यह है कि मुझे इनको product of prime numbers की form में लिखना है, और यह हमारे पास सबसे पहले कुछ prime numbers है, 2, 3, 5, 7 and so on तो हमें क्या करना है कि यह 510, सबसे पहले देखो कि क्या यह सबसे छोटे prime number से divide होता है, 2 से यह even number है, तो 2 से divide होगा, तो ठीक है, तो यह मेरे पास कितना आ जागा यहाँ पे, 255 अब यह odd number होगया, तो 2 पे तो divide ने होगा, अब यह चेक करते हैं, क्या यह 3 पे divide होगा, यह 3 पे divide होगा क्योंकि इसके digits का sum, 2 प्लस 5 कितना है, 7, 7 प्लस 5 कितना होगया, 12, तो 12 3 पे divide होता है, तो यह number भी 3 पे divide होगा तो यह एक छोटा सा trick होता है कि कोई भी number जिसके digits का sum 3 से divide होता हो वो number भी 3 से divide होता है तो यहां आ गया 85 अब 8 प्लस 5 कितना है? 13 तो यह तो 3 पे divide नहीं होता 13 तो यह 3 पे नहीं जाएगा अब यह 5 पे जाएगा किसी भी number के end में 5 यह 0 आता हो तो वो 5 से हमेशा divide होता है तो यह आ जाएगा मेरे पास 17 अब 17 अपने आप में prime number है तो यह किसी और से divide तो होगा नहीं क्योंकि prime number यहां तो खुद से divide होता है या 1 से तो यह 17 से divide होगा यहां आ गया 1 जब 1 आ गया हम रोक देंगे तो 510 क्या हो गया? इस इंटो इस इंटो इस इंटो इस इंटो इस यानि की 2 इंटो 3 इंटो 5 इंटो 17 अब similarly 92 अब 92 की भी हम prime factorization कर लेते हैं तो यह even number है 2 पे जाएगा 46 आया फिर 2 पे जाएगा 23 आया अब 23 अपने आप में ही prime number है तो यह सरफ 23 पे divide हो सकता है तो यहाँ 1 आ गया हम इसको रोक देंगे तो यह हो जाएगा 2 इंटो 2 इंटो 23 तो इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ यह तो ऐसी छोड़ दो इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ 2 square इंटो 23 और अगर और ध्यान से देखना चाहो तो 23 की power यहाँ पे सरफ 1 है यहाँ पे 2 की power 1 है 3 की power 1, 5 की power 1 और 17 की power 1 है ठीक है? लिखना चाहो लिखो नहीं लिखना चाहो तो आप इसको छोड़ सकता है जरूरी नहीं मैं समझाने के point of view से बोल रहा हूँ अब मैंने बहुत सारे questions में आपको बताया है कि HCF निकालने का तरीका क्या होता है कि जैसे इसमें ये prime factor है 2 इसमें भी prime factor है 2 तो इनमें दोनों में सबसे छोटी power किसकी है? इसकी तो 2 to the power 1 आ गया ठीक है? 3 इसमें है इसमें है इनी छोड़ दो 5 इसमें है इसमें है इनी छोड़ दो 17 इसमें है इसमें नहीं है छोड़ दो 23 इसमें है इसमें नहीं है तो वो भी छोड़ दो यानि कि 2 is the answer यह हो गया मेरा HCF सिरफ हमने वो वाले prime factors उठाने हैं जो दोनों में आते हों ठीक है उनकी सबसे छोटी power हमने उठानी होती है अब लेते हम LCM तो LCM क्या दाएगा सबसे बड़ी power तो इसमें 2 इसमें भी 2 इसमें power 1 इसमें power 2 तो यह हो गया 2 to the power 2 बड़ी वाली उठाएंगे ठीक है इसमें 3 है इसमें है इनी तो फिर यही वाला उठाएंगे क्योंकि यही बड़ा हुआ 3 to the power 1 5 इसमें है इसमें नहीं है तो यही वला उठाएंगे क्योंकि यही बड़ा हुआ 5 to the power 1 इसमें 17 है इसमें नहीं है तो 17 to the power 1 और इसमें 23 है इसमें नहीं है तो 23 to the power 1 यह मुझे उठाना पड़ेगा तो यह कितना हो जाएगा मेरा 2, 3, 4, 6, 0 अब देखो मैं यहां जस्ट इन केस कन्फूजन है तो मैं यह बड़ा फिर से बतायता हूँ कि जैसे यह पहला नमबर यह था 2 to the power 1, 3 to the power 1 5 to the power 1, 17 to the power 1 अब दूसरा नमबर है 2 to the power 2 इंटू, 3 इसमें है यह नहीं तो इसको मैं लिख सकता हूँ 3 to the power 0 5 इसमें नहीं है तो मैं लिख सकता हूँ 5 to the power 0 क्योंकि 3 to the power 0 क्या हुआ 1 5 to the power 0 क्या हुआ 1 तो इसको multiply करूँगा तो कोई फरक नहीं पड़ेगा 17 इसमें नहीं है तो इसको मैं लिख सकता हूँ 17 to the power 0 23 इसमें है 23 to the power 1 23 इसमें नहीं है तो इसमें मैं लिख दूँगा 23 to the power 0 ठीक है तो उसके बाद HCF के लिए सबसे छोटा वाला उठाओ 2 to the power 1 इन में से छोटा वाला उठाओ 3 to the power 0 इन में से छोटा वाला उठाओ 5 to the power 0 and so on और LCM के लिए बड़ी power वाला उठाते जाओ ठीक है ये तो हो गए मेरे answers अब मुझे verify करना है तो verify कर लेता हूँ अब 510 into 92 इसको जब आप solve करोगे तो आपके पास आएगा 46920 दूसरी तरफ hcf into lcm hcf into lcm अगर मैं करूँगा तो वो जाएगा two into two three four six zero which is again equal to four six nine two zero hence we can say k lcm into hcf is equal to product of two numbers okay so that's it from this tutorial keep watching mathemafia